हेलो दोस्तों, मैं हूं शिवम, स्वागत करता हूं आपका Studyboost में। ये क्लॉक का पार्ट टू है, इससे पहले पार्ट वन हम देख चुके हैं, जिसका लिंक नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से जाकर आप पार्ट वन देख सकते हैं। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE कर लें, जिससे आपको हमारे वीडियो के NOTIFICATION मिल सके। घंटे तथा मिनट की सुइयों के बीच की स्थिति। देखिए दोस्तों, घड़ी में जो ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं वह जीरो डिग्री से, नब्बे डिग्री से और एक सौ अस्सी डिग्री से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम देखेंगे जीरो डिग्री का कोण। देखिए, जीरो डिग्री का कोण कब बनता है? जब घड़ी में मिनट और घंटे की सुइयां एक दूसरे के ऊपर होती हों और दोनों सुइयों के बीच में जीरो मिनट का अंतर होता है, तब जीरो डिग्री का कोण बनता है और इसे संपाती कोण भी कहते हैं। तो देखिए, आपके सामने घड़ी बनी हुई है दोस्तों। देखिए, लाल वाली सुई को हम मिनट की सुई मान लें और काली वाली सुई को हम घंटे की सुई मान लें। तो देखिए दोस्तों, दोनों सुइयाँ एक ही स्थान पर हैं। जब दोनों सुइयाँ एक ही स्थान पर हों और दोनों सुइयों के बीच में जीरो मिनट का अंतर हो, तब जीरो डिग्री का कोण बनता है। तो देखिए देखिए दोस्तों, घड़ी में कुल बारह घंटे होते हैं। तो देखिए, दिन के बारह घंटे हो जाएंगे, इसी तरह बारह घंटे रात के हो जाएंगे। तो देखिए, एक दिन में कुल चौबीस घंटे हो गए, बारह घंटे दिन के और बारह घंटे रात के। तो देखिए, जीरो डिग्री का कोण बनने की जो घटना है वो बारह घंटे में कुल ग्यारह बार होती है। देखिए, दिन के बारह घंटे में ग्यारह बार होगी, इसी तरह रात के बारह घंटे में ग्यारह बार होगी। तो चौबीस घंटे मतलब एक दिन में जीरो डिग्री कोण बनने की जो घटना है वह कुल बाईस बार होगी दोस्तों। दिन के बारह घंटों में ग्यारह बार होगी, इसी तरह रात के बारह घंटों में ग्यारह बार होगी। तो एक, एक दिन में चौबीस घंटे में कितने बार होगी यह घटना? बाईस बार होगी, जब दोनों सुइयां एक ही स्थान पर होंगी, जिससे दोनों सुइयों के बीच में जीरो डिग्री का कोण बनेगा। देखिए, कुल बारह घंटे होते हैं, लेकिन ग्यारह बार दोनों सुइयों के बीच में जीरो डिग्री का कोण बन रहा है। तो एक बार वह कौन सा समय होगा जिसमें जीरो डिग्री का कोण नहीं बनेगा? तो हमें सिर्फ वही याद रखना है। देखिए, बारह और एक के बीच का जो साठ मिनट का समय होता है, इस साठ मिनट के दौरान दोनों सुइयों के बीच में जीरो डिग्री का कोण नहीं बनता है। तो बस समय कौन सा होगा दोस्तों? बारह और एक के बीच का जो समय होगा, इन साठ मिनट के दौरान जीरो डिग्री का कोण नहीं बनता है। देखिए, बारह घंटे में ग्यारह बार जीरो डिग्री का कोण बनता है, चौबीस घंटे में बाईस बार जीरो डिग्री का कोण बनता है। बारह से एक के बीच का जो साठ मिनट का समय रहता है, इस दौरान जीरो डिग्री का कोण नहीं बनता है। देखिए दोस्तों, जीरो डिग्री का कोण कहाँ कहाँ बनेगा? देखिए, एक से दो के बीच में बनेगा यहाँ पर, इसी तरह दो से तीन के बीच में बनेगा, तीन से चार के बीच में बनेगा, चार से पाँच के बीच में बनेगा, पाँच से छः के बीच में बनेगा, छः से सात के बीच में बनेगा, कुल ग्यारह बार बनेगा। इसी तरह सात से आठ के बीच में बनेगा, आठ से नौ के बीच में बनेगा, नौ से दस के बीच में बनेगा और दस से ग्यारह के बीच में बनेगा, और ये ग्यारह से बारह के बीच में यहाँ बन जाएगा। देखिए, बारह घंटे में कुल ग्यारह बार जीरो डिग्री का कोण बनेगा। तो देखिए, एक यहाँ बनेगा, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस और ये ग्यारह। तो कुल बारह घंटे में ग्यारह बार जीरो डिग्री का कोण बनता है। बारह से एक के बीच का जो साठ मिनट का समय होता है, इस दौरान जीरो डिग्री का कोण नहीं बनता। तो हमें सिर्फ यह याद रखना है कि बारह से एक के बीच का जो समय होगा इसमें जीरो डिग्री का कोण नहीं बनेगा। देखिए दोस्तों, अब इसके प्रश्न कैसे पूछे जाते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन लिखा हुआ है, दो और तीन बजे के बीच घड़ी में घंटे तथा मिनट की सुइयाँ कब आपस में मिलेंगी। तो देखिए दो और तीन बजे के बीच हमें बताना है। तो देखिए जो भी समय रहेगा दोस्तों, दो बजकर कुछ मिनट रहेगा जब दोनों सुइयाँ एक ही स्थान पर होंगी, जिससे दोनों सुइयों के बीच में जीरो डिग्री का कोण बनेगा, मतलब आपस में मिलेंगी। तो देखिए सबसे पहले हम देखिए जो भी समय रहेगा दो बजकर कुछ मिनट रहेगा। तो सबसे पहले हम घंटे की सुई को दो पर फिक्स कर देंगे कि घंटे की सुई दो पर है। अब देखिए दोस्तों, मिनट की सुई को हम कहाँ पर लाएं जिससे दोनों सुइयाँ एक ही स्थान पर आ जाएं। तो जहाँ घंटे की सुई होगी वहाँ पर मिनट की सुई लाना पड़ेगी। तो मिनट की सुई को हम यहाँ पर ले आएंगे दो पर, तो घंटे की सुई भी दो पर आ जाएगी और मिनट की सुई भी दो पर आ जाएगी। तो दोनों सुइयाँ एक ही स्थान पर आ जाएंगी, जिससे दोनों सुइयों के बीच में जीरो मिनट का अंतर होगा और जीरो डिग्री का कोण बन जाएगा। तो मिनट की सुई जहाँ पर होगी सबसे पहले हम उसे लिखेंगे। देखिए मिनट की सुई कहाँ पर है, दो मतलब दस मिनट पर, तो हम लिखेंगे दस और इसमें कर देंगे बारह बटे ग्यारह का गुणा। अब देखिए इसे Solve करेंगे तो क्या आएगा दोस्तों, दस का बारह में गुणा होगा तो आ जाएगा एक सौ बीस बटे ग्यारह। ग्यारह से भाग करेंगे दस बार जाएगा और आ जाएगा दस दस बटे ग्यारह। तो जो समय मिलेगा हमें दोस्तों क्या मिलेगा, दो बजकर, अब x की जगह क्या आ जाएगा, दस सही दस बटे ग्यारह मिनट वह समय होगा जब दोनों सुइयाँ एक ही स्थान पर होंगी, जिससे दोनों सुइयों के बीच में जीरो मिनट का अंतर बनेगा और जीरो डिग्री का कोण बन जाएगा। तो वह समय कब होगा दोस्तों, दो बजकर दस सही दस बटे ग्यारह मिनट। अब देखिए इसे बिना घड़ी की हेल्प से हम कैसे Solve करेंगे दोस्तों। देखिए दोस्तों हमें बताना है दो और तीन बजे के बीच में दोनों सुइयाँ कब आपस में मिलेंगी जिससे जीरो डिग्री का कोण बनेगा। तो देखिए जो भी समय रहेगा दोस्तों दो बजकर कुछ मिनट रहेगा। तो देखिए ये घंटे की सुई है और ये मिनट की सुई, दो बजकर कुछ मिनट होंगे। तो देखिए दो, दो को हम क्या लिख सकते हैं दोस्तों, दस लिख सकते हैं। अब मिनट की सुई को कहाँ पर लाएं जिससे दोनों सुइयाँ एक ही स्थान पर हों। देखिए जहाँ पर घंटे की सुई रहेगी वहाँ पर मिनट की सुई रहेगी। तो घंटे की सुई कहाँ पर है, देखिए तो दस पर है, तो मिनट की सुई को भी हम कहाँ पर ले आए, दस पर ले आए। तो मिनट की सुई जहाँ पर होगी उस मिनट को लिखना है और हमें बारह बटे ग्यारह का गुणा कर देना है। तो देखिए दस में हम बारह बटे ग्यारह गुणा करेंगे तो क्या आएगा दोस्तों, ये आ जाएगा एक सौ बीस बटे ग्यारह। इसे Solve करेंगे तो क्या आ जाएगा, दस सही दस बटे ग्यारह। तो जो समय मिलेगा वो हमें क्या मिलेगा दोस्तों, दो बजकर दस सही दस बटे ग्यारह मिनट, जहाँ पर दोनों सुइयाँ एक ही स्थान पर होंगी आपस में मिलेंगी, जिससे दोनों सुइयों के बीच में जीरो मिनट का अंतर होगा और जीरो डिग्री का कोण बन जाएगा। दोस्तों इसी तरह करने हैं जब भी आपसे पूछा जाए जीरो डिग्री का कोण कब मिलेगा। देखिए छः और सात के बीच में घड़ी में घंटे तथा मिनट की सुइयाँ कब आपस में मिलेंगी। तो देखिए आपस में मिलेंगी मतलब दोनों सुइयाँ एक ही स्थान पर होंगी और जीरो मिनट का अंतर होगा, जिससे जीरो डिग्री का कोण बनेगा। तो देखिए छः और सात के बीच में जो भी समय होगा दोस्तों छः बजकर कुछ मिनट होगा। सबसे पहले हम लिखेंगे छः एक्स। देखिए छः को हम क्या लिख सकते हैं दोस्तों, तीस लिख सकते हैं। छः ये तीस मिनट को दर्शाता है। इसका मतलब है ये घंटे की सुई जो है छः पर है, तीस पे, तो मिनट की सुई को भी हम कहाँ पर लाएंगे, जहाँ पर घंटे की सुई होगी, जिससे दोनों सुइयाँ आपस में मिलेंगी और दोनों सुइयों के बीच में जीरो मिनट का अंतर होगा और जीरो डिग्री का कोण बन जाएगा। तो घंटे की सुई कहाँ पर है, तीस पर है, तो मिनट की सुई को भी हम कहाँ पर लाएंगे दोस्तों, तीस पर लाएंगे। अब हम लिखेंगे मिनट की सुई तीस पर आ चुकी है, लिखेंगे तीस और बारह बटे ग्यारह का गुणा कर देंगे। तो देखिए इसे Solve करेंगे तो क्या आएगा दोस्तों, तीस में बारह गुणा होगा तो तीन सौ साठ आ जाएगा बटे ग्यारह, ग्यारह से कैंसिल करेंगे, ग्यारह तीन तैंतीस, तीन बार जाएगा, यहाँ बचेगा तीस। अब ग्यारह से भाग देंगे तो कितने बार जाएगा, दो बार जाएगा, यहाँ बचेगा आठ, तो आठ में नहीं जाएगा तो हम लिखेंगे आठ बटे ग्यारह। तो जो समय होगा दोस्तों वो क्या होगा, छः बजकर बत्तीस सही आठ बटे ग्यारह मिनट वह समय होगा जब दोनों सुइयाँ आपस में मिलेंगी, जिससे जीरो मिनट का अंतर बनेगा और जीरो डिग्री का कोण बन जाएगा, एक सौ अस्सी डिग्री का कोण। जब मिनट और घंटे की सुइयाँ एक दूसरे के विपरीत हों तब एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बनता है। तो देखिए मिनट की सुई कहाँ पर है दोस्तों, बारह पर है। इसी तरह घंटे की सुई कहाँ पर है दोस्तों, छः पर है। तो देखिए दोनों सुइयाँ एक दूसरे के विपरीत हैं तब एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बन रहा है। तो इसका मतलब कह सकते हैं कि दोनों सुइयों के बीच में कितने मिनट का अंतर है दोस्तों, तीस मिनट का अंतर है। मिनट की सुई देखिए बारह पर है और घंटे की सुई छः पर है। तो देखिए बारह से छः के बीच में कितने मिनट का अंतर होता है दोस्तों, तीस मिनट का अंतर होता है। तो देखिए एक मिनट बराबर होता है छः डिग्री के, तो एक सौ अस्सी डिग्री कितने मिनट के बराबर होगा, एक सौ अस्सी में हम छः का भाग देंगे तो कितना आ जाएगा दोस्तों, तीस मिनट में एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बनता है। इसका मतलब जब दोनों सुइयाँ मिनट और घंटे की सुइयाँ एक दूसरे के विपरीत होंगी तो दोनों सुइयों के बीच में तीस मिनट का अंतर होगा, जिससे एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बनेगा। तो देखिए दोस्तों घड़ी में कुल बारह घंटे होते हैं, तो बारह घंटे दिन के होंगे और बारह घंटे रात के, तो दिन के बारह घंटे, इसी तरह रात के बारह घंटे। तो देखिए दोस्तों जो एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बनता है बारह घंटे में कुल ग्यारह बार यह घटना होती है जब दोनों सुइयाँ एक दूसरे के विपरीत होती हैं, जिससे एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बनता है। तो देखिए दिन के बारह घंटे में ग्यारह बार, इसी तरह रात के ग्यारह घंटे में बारह बार दोनों सुइयाँ एक दूसरे के विपरीत होंगी, जिससे एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बनेगा। तो देखिए चौबीस घंटे में कुल कितनी बार यह घटना होगी, चौबीस घंटे में कुल बाईस बार यह घटना होगी। हमें सिर्फ यह याद रखना है यह घटना कब नहीं होगी, मतलब देखिए बारह घंटे होते हैं और ग्यारह बार यह घटना हो रही थी, तो एक घंटे का कोई समय होगा जिसके बीच में दोनों सुइयों के बीच में एक सौ अस्सी डिग्री का कोण नहीं बनेगा। तो बस समय कब होगा दोस्तों, छः और सात के बीच का जो समय होता है उस, उस समय दोनों सुइयाँ एक दूसरे के विपरीत नहीं होती हैं, जिससे दोनों सुइयों के बीच में एक सौ अस्सी डिग्री का कोण नहीं बनता है। तो कुल बारह घंटे में ग्यारह बार यह घटना होती है, दिन के बारह घंटे में ग्यारह बार घटना होगी, इसी तरह रात के बारह घंटे में ग्यारह बार घटना होगी। तो कुल चौबीस घंटे में बाईस बार यह घटना होती है, जिससे दोनों सुइयाँ एक दूसरे के विपरीत होती हैं और दोनों सुइयों के बीच में एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बनता है। तो देखिए अब इससे क्वेश्चन किस तरह के पूछे जाते हैं दोस्तों।
देखिए क्वेश्चन लिखा हुआ है, दो और तीन बजे के बीच घड़ी में घंटे तथा मिनट की सुइयाँ के बीच 180 डिग्री का कोण कब बनेगा? तो देखिए 180 डिग्री का कोण कब बनेगा दो और तीन बजे के बीच में। तो देखिए दोस्तों, जो भी समय रहेगा वो क्या रहेगा, दो बजकर कुछ मिनट होंगे जब दोनों सुइयाँ एक दूसरे के विपरीत होंगी, जिससे दोनों सुइयों के बीच में 180 डिग्री का कोण बनेगा। तो देखिए जो भी समय रहेगा दोस्तों दो बजकर कुछ मिनट रहेगा। तो सबसे पहले हम देखें घंटे की सुई को कहाँ पर फिक्स करेंगे। जो भी समय रहेगा दो बजकर कुछ मिनट रहेगा तो हम घंटे की सुई को फिक्स कर देते हैं दो पर। ये घंटे की सुई है जो दो पर फिक्स है। देखिए दोस्तों, अब मिनट की सुई को हम कहाँ पर रखें जिससे मिनट की सुई इसके विपरीत हो जाए, या हम कहें दोनों सुइयों के बीच में तीस मिनट का अंतर बन जाए। तो देखिए एक मिनट पर कितने डिग्री का अंतर बनता है दोस्तों, छः डिग्री का। तो एक सौ अस्सी डिग्री का कोण कितने मिनट में बनेगा दोस्तों, तीस मिनट में एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बनेगा। इसका मतलब है मिनट और घंटे की सुई के बीच में तीस मिनट का अंतर हो, जिससे दोनों सुइयों के बीच में एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बन जाएगा। तो देखिए घंटे की सुई को हमने कहाँ फिक्स किया है दोस्तों, दो पर फिक्स किया है। अब मिनट की सुई को हम कहाँ पर फिक्स करें जिससे दोनों सुइयों के बीच में तीस मिनट का अंतर हो जाए। तो देखिए दो को दस लिख सकते हैं कि मिनट की सुई को हम यदि आठ पर फिक्स रखें मतलब चालीस, तो दोनों सुइयाँ एक दूसरे के विपरीत हो रही हैं, जिससे देखिए दोनों सुइयों के बीच में तीस मिनट का अंतर आ रहा है। देखिए ये दस है और ये चालीस, दोनों सुइयों के बीच में कितने मिनट का अंतर आ रहा है दोस्तों, तीस मिनट का अंतर आ रहा है। अब हमें क्या करना है, जहाँ भी मिनट की सुई रहेगी उसे लिखना है। मिनट की सुई कहाँ पर है, चालीस में। अब बारह बटे ग्यारह का गुणा कर देना है। देखिए इसे Solve करेंगे, चालीस में बारह का गुणा होगा तो कितना आ जाएगा दोस्तों, बारह चौक अड़तालीस और शून्य ऐड हो जाएगा चार सौ अस्सी बटे ग्यारह। ग्यारह से भाग करेंगे, ग्यारह चौक चवालीस, यहाँ बचेगा चालीस। अब देखिए ग्यारह तीन तैंतीस, तीन बार जाएगा, यहाँ बचेगा सात। सात में ग्यारह का भाग नहीं जाएगा तो लिखेंगे सात बटे ग्यारह। तो जो समय मिलेगा हमें क्या मिलेगा दोस्तों, दो और तीन के बीच में दो बजकर तैंतालीस सही सात बटे ग्यारह मिनट वह समय होगा जब दोनों सुइयाँ एक दूसरे के विपरीत होंगी, जिससे दोनों सुइयों के बीच में एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बनेगा। देखिए दोस्तों, इसे हम बिना घड़ी की हेल्प से कैसे Solve कर सकते हैं। हमें समय बताना है दो और तीन के बीच में दोनों सुइयाँ कब एक दूसरे के विपरीत होंगी, जिससे एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बनेगा। तो देखिए दोस्तों, जो भी समय रहेगा दो बजकर कुछ मिनट रहेंगे जब दोनों सुइयाँ एक दूसरे के विपरीत रहेंगी, जिससे एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बनेगा। तो देखिए एक सौ अस्सी डिग्री का कोण एक मिनट में छः डिग्री का कोण बनता है, तो एक तीस मिनट में एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बनेगा। इसका मतलब दोनों सुइयों के बीच में तीस मिनट का अंतर चाहिए। तो देखिए दो बजकर कुछ मिनट समय होगा तो दो को क्या लिख सकते हैं दोस्तों, हम दस लिख सकते हैं। अब मिनट की सुई को हम कहाँ पर रखें जिससे दोनों सुइयों के बीच में तीस मिनट का अंतर हो जाए। तो देखिए घंटे की सुई दो मतलब दस पर है, तो मिनट की सुई को हम कहाँ पर रख दें दोस्तों, चालीस पर रखते हैं। देखिए दोनों सुइयों के बीच में तीस मिनट का अंतर मिल रहा है, तो मिनट की सुई को जहाँ पर हम रख रहे हैं उसे लिखेंगे और बारह बटे ग्यारह का गुणा करेंगे। तो इसे Solve करेंगे तो क्या आएगा दोस्तों, ये आ जाएगा तैंतालीस सही सात बटे ग्यारह। तो जो समय होगा वो क्या होगा, दो बजकर तैंतालीस सही सात बटे ग्यारह मिनट, जब दोनों सुइयाँ एक दूसरे के विपरीत होंगी, दोनों सुइयों के बीच में तीस मिनट का अंतर होगा, जिससे एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बन जाएगा। तो इसे इस तरह करना है दोस्तों। देखिए अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है, नौ से दस बजे के बीच में घड़ी में घंटे तथा मिनट की सुइयाँ के बीच एक सौ अस्सी डिग्री का कोण कब बनेगा। तो देखिए दोस्तों, जो भी समय रहेगा नौ बजकर कुछ मिनट रहेगा जब दोनों सुइयों के बीच में एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बनेगा। तो देखिए एक मिनट में छः डिग्री का कोण बनता है, तो 30 मिनट में 180 डिग्री का कोण बनेगा। दोनों सुइयों के बीच मिनट और घंटे की सुइयों के बीच कितने मिनट का अंतर होना चाहिए? 30 मिनट का अंतर होना चाहिए। देखिए जो भी समय रहेगा नौ बजकर कुछ मिनट रहेगा, तो नौ को हम क्या लिखेंगे दोस्तों? पैंतालीस लिखेंगे। अब मिनट की सुई को हम कहाँ पर रखें जिससे दोनों सुइयों के बीच में तीस मिनट का अंतर हो जाए? तो मिनट की सुई को देखिए कहाँ पर रख दें हम, पंद्रह पर रख दें। देखिए दोनों सुइयों के बीच में तीस मिनट का अंतर आ रहा है। तो मिनट की सुई जहाँ पर रहेगी उसे लिखेंगे, मिनट की सुई पंद्रह पर है इसे लिखेंगे और बारह बटे ग्यारह का गुणा कर देंगे। अब इसे Solve करेंगे तो क्या आएगा दोस्तों, पंद्रह और बारह का गुणा होगा तो कितना आ जाएगा, एक सौ अस्सी बटे ग्यारह। ग्यारह से भाग करेंगे, ग्यारह एकम ग्यारह, यहाँ बचेगा कितना सात, सत्तर हो जाएगा। छः बार जाएगा ग्यारह छिक्का छियासठ, यहाँ बचेगा चार, चार में भाग नहीं जाएगा तो लिखेंगे चार बटे ग्यारह। तो जो समय मिलेगा हमें दोस्तों क्या मिलेगा, नौ बजकर सोलह सही चार बटे ग्यारह मिनट वह समय होगा जब दोनों सुइयाँ एक दूसरे के विपरीत होंगी, तीस मिनट का अंतर बनेगा जिससे एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बन जाएगा। तो समय क्या होगा दोस्तों, नौ बजकर सोलह सही चार बटे ग्यारह मिनट। तो घंटे की सुई कहाँ पर रहेगी दोस्तों, यहाँ पर रहेगी, और जो मिनट की सुई रहेगी वो पंद्रह मतलब सोलह यहाँ कहीं पर रहेगी, जिससे दोनों सुइयाँ एक दूसरे के विपरीत होंगी और एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बन जाएगा। इसी तरह दोस्तों आपको करना है नब्बे डिग्री से संबंधित प्रश्न। देखिए दोस्तों जब नब्बे डिग्री से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं तो देखिए एक घंटे में मिनट तथा घंटे की सुई के बीच में दो बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है। इसका मतलब है कि एक घंटे में दो बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है। तो देखिए एक मिनट में छः डिग्री का कोण बनता है दोस्तों, तो नब्बे डिग्री का कोण कितने मिनट में बनेगा, तो पंद्रह मिनट में नब्बे डिग्री का कोण बनेगा। तो देखिए दोस्तों जब घंटे एवं मिनट की सुई के बीच में नब्बे डिग्री का कोण बनेगा तो दोनों सुइयों के बीच में पंद्रह मिनट का गैप होना चाहिए। इसका मतलब है कि जब नब्बे डिग्री का कोण बनता है तो मिनट और घंटे की सुई के बीच में पंद्रह मिनट का गैप होगा, जिससे नब्बे डिग्री का कोण बन जाएगा। देखिए दोस्तों दिन के बारह घंटे होते हैं, इसी तरह रात के भी बारह घंटे होते हैं। तो देखिए दोस्तों दिन के बारह घंटे में कुल बाईस बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है। इसी तरह रात के बारह घंटे में भी बाईस बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है। तो हम कह सकते हैं कि एक दिन मतलब चौबीस घंटे में कुल चवालीस बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है। तो देखिए दोस्तों हमें पता है एक घंटे में दो बार बन रहा है, तो बारह घंटे में चौबीस बार बनना था, लेकिन बारह घंटे में बाईस बार बना। तो इसका मतलब होगा कि एक घंटे का कोई समय होगा जब नब्बे डिग्री का कोण नहीं बन रहा है। तो हमें सिर्फ वही याद रखना है कि नब्बे डिग्री का कोण कब नहीं बनता। तो देखिए दोस्तों जब एक घंटे में दो बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है तो एक बार मिनट की सुई घंटे की सुई से पीछे रहती है और दूसरी बार में मिनट की सुई घंटे की सुई से आगे रहती है। तो देखिए दोस्तों हमें सिर्फ बस समय याद रखना है जब नब्बे डिग्री का कोण नहीं बनता है। तो देखिए दो और तीन बजे के बीच का जो साठ मिनट का समय रहता है दोस्तों, उस दौरान सिर्फ एक बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है। तो देखिए दोस्तों जब घड़ी में दो बजेंगे तो मिनट की सुई यहाँ बारह पर रहेगी और घंटे की सुई यहाँ दो पर रहेगी। तो देखिए दोनों सुइयों के बीच में यहाँ दस मिनट का अंतर होगा, तब यहाँ नब्बे डिग्री का कोण नहीं बनेगा। लेकिन जब घंटे की सुई यहीं दो पर फिक्स माने और मिनट की सुई यहाँ पाँच पर फिक्स माने तो देखिए दोनों सुइयों के बीच में यहाँ पंद्रह मिनट का अंतर हमें मिल जाएगा। जब पंद्रह मिनट का अंतर मिलेगा तो यहाँ नब्बे डिग्री का कोण बन जाएगा। तो, तो हम कह सकते हैं दोस्तों कि दो से तीन बजे के बीच का जो एक घंटे का समय रहता है उसमें सिर्फ एक बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है। इसी तरह आठ से नौ के बीच का जो साठ मिनट का समय रहता है दोस्तों उसमें भी सिर्फ एक बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है और एक बार नब्बे डिग्री का कोण नहीं बनता है। तो देखिए जब घड़ी में आठ बजते हैं तो घंटे की सुई यहाँ आठ पर रहेगी और मिनट की सुई यहाँ बारह पर रहेगी। लेकिन जब मिनट की सुई यहाँ पाँच पर आ जाएगी तो देखिए दोनों सुइयों के बीच में पंद्रह मिनट का अंतर हो जाएगा। दोनों सुइयों के बीच में पंद्रह मिनट का अंतर होगा तो नब्बे डिग्री का कोण बन जाएगा। तो एक बार नब्बे डिग्री का कोण बनेगा। लेकिन जब मिनट की सुई इस घंटे की सुई को पार करके यहाँ जाएगी और पुनः बारह पर आ जाएगी, इस तरह चलकर घंटे की सुई को पार करेगी मिनट की सुई, तो देखिए यहाँ घंटे की सुई यहाँ पर नौ बज जाएंगे। तो जब घड़ी में नौ बज जाएंगे तो आठ और नौ के बीच का जो साठ मिनट का समय रहेगा वो ख़त्म हो जाएगा और यहाँ से नौ बज जाएंगे। तो देखिए एक बार ही सिर्फ नब्बे डिग्री का कोण बनेगा। तो हम कह सकते हैं कि आठ से नौ के बीच का जो साठ मिनट का समय रहता है उसमें भी सिर्फ एक बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है। देखिए दोस्तों दो से तीन बजे के बीच का जो एक घंटे का समय रहता है उसमें सिर्फ एक बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है। इसी तरह आठ से नौ के बीच का जो एक घंटे का समय रहता है उसमें भी सिर्फ एक बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है। इस कारण से बारह घंटे में कुल बाईस बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है। दो से तीन बजे के बीच में सिर्फ एक बार बनता है और इसी तरह आठ से नौ बजे के बीच में भी सिर्फ एक बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है। तो दोनों समय में एक एक बार नब्बे डिग्री का कोण कम हो जाता है। इस कारण से बारह घंटे में कुल बाईस बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है और एक दिन मतलब चौबीस घंटे में कुल चवालीस बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है। तो आप समझ गए होंगे। आपको सिर्फ यह समय याद रखना है कि दो से तीन बजे के बीच में सिर्फ एक बार नब्बे डिग्री का कोण बनेगा। इसी तरह आठ से नौ बजे के बीच का जो एक घंटे का समय होगा उसमें भी सिर्फ एक बार नब्बे डिग्री का कोण बनेगा। तो आपको यह समय याद रखना है। तो देखते हैं दोस्तों नब्बे डिग्री से संबंधित प्रश्न कैसे पूछे जाते हैं। देखिए दोस्तों क्वेश्चन लिखा हुआ है चार और पाँच बजे के बीच किस अनुमानित समय पर घड़ी की दोनों सुइयां समकोण बनाएंगी। तो देखिए चार और पाँच बजे के बीच हमें बताना है कि दोनों सुइयां कब समकोण बनाएंगी। तो देखिए दोस्तों जो भी समय रहेगा वो चार बजकर कुछ मिनट रहेगा और हम जानते हैं कि एक घंटे में कुल दो बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है और जब नब्बे डिग्री का कोण बनता है तो दोनों सुइयों के बीच में पंद्रह मिनट का अंतर होता है, जिससे नब्बे डिग्री का कोण बनता है। दो बातें हमें पता है कि एक घंटे में कुल दो बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है और नब्बे डिग्री का जब कोण बनता है तो दोनों सुइयों के बीच में पंद्रह मिनट का गैप होना चाहिए। और देखिए दो से तीन बजे के बीच में सिर्फ एक बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है। इसी तरह आठ से नौ बजे के बीच का जो एक घंटे का समय रहता है उसमें भी सिर्फ एक बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है। तो देखिए चार और पाँच बजे के बीच में बताना है कि किस समय दोनों सुइयों के बीच में नब्बे डिग्री का कोण बनेगा। तो देखिए जो भी समय रहेगा चार बजकर कुछ मिनट रहेगा और हमें दो आंसर मिलेंगे क्योंकि एक घंटे में दो बार नब्बे डिग्री का कोण बनेगा और दोनों ही इसके आंसर होंगे। तो देखिए दोस्तों सबसे पहले हम घंटे की सुई को चार पर फिक्स करेंगे क्योंकि जो भी समय रहेगा वो चार बजकर कुछ मिनट रहेगा। देखिए दोस्तों जब एक घंटे में दो बार नब्बे डिग्री का कोण बनेगा तो एक बार मिनट की सुई घंटे की सुई से पीछे रहेगी और दूसरी बार मिनट की सुई घंटे की सुई से आगे रहेगी। तो देखिए घंटे की सुई को हमने यहाँ फिक्स कर दिया है चार पर, तो एक बार मिनट की सुई घंटे की सुई से पीछे रहेगी तो यहाँ पर रहेगी, जिससे दोनों सुइयों के बीच में पंद्रह मिनट का अंतर हो जाएगा। तो देखिए एक को पाँच और ये बीस, तो देखिए दोनों सुइयों के बीच में पंद्रह मिनट का अंतर आया।
तो एक बार नब्बे डिग्री का कोण यहाँ बना, लेकिन दूसरी बार में क्या होगा, मिनट की जो सुई रहेगी घंटे की सुई से आगे रहेगी। तो देखिए यहाँ पर है घंटे की सुई अभी चार पर हमने फिक्स रखा, अब मिनट की सुई कहाँ पर आ जाएगी, यहाँ सात पर आ जाएगी। तो अब मिनट की सुई यहाँ सात पर रहेगी मतलब पैंतीस। तो देखिए दोनों सुइयों के बीच में पंद्रह मिनट का अंतर बना। तो एक घंटे में कुल दो बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है। जब नब्बे डिग्री का कोण बनता है तो दोनों सुइयों के बीच में पंद्रह मिनट का अंतर रहता है। तो घंटे की सुई को हमने चार पर फिक्स रखा क्योंकि जो भी समय आएगा वो चार बजकर कुछ मिनट रहेगा। पहली बार मिनट की सुई घंटे की सुई से पीछे रहेगी तो पहली बार मिनट की सुई कहाँ पर थी, पाँच मिनट में थी। तो देखिए दोनों सुइयों के बीच में पंद्रह मिनट का अंतर आया। दूसरी बार मिनट की सुई घंटे की सुई से आगे थी जो पैंतीस पर थी, दोनों सुइयों के बीच में पंद्रह मिनट का अंतर आया। तो जहाँ मिनट की सुई रख रहे हैं हम उसे लिखेंगे। मिनट की सुई पहले कहाँ थी, पाँच मिनट पर थी, हम लिखेंगे पाँच और बारह बटे ग्यारह का गुणा करेंगे। इसे Solve करेंगे तो क्या आएगा, बारह पंचे साठ आ जाएगा दोस्तों, और ग्यारह से भाग करेंगे तो क्या आएगा, ग्यारह पाँचे पचपन, पाँच बार जाएगा, यहाँ यहाँ पाँच बचेगा तो पाँच में भाग नहीं जाएगा तो पाँच बटे ग्यारह। तो हमें जो समय मिलेगा वो पहला क्या होगा दोस्तों, चार बजकर पाँच सही पाँच बटे ग्यारह मिनट बाद समय होगा जब नब्बे डिग्री का कोण बनेगा। एक आंसर ये होगा। दूसरा आंसर क्या होगा दोस्तों, अब हमने मिनट की सुई को कहाँ पर रखा था, पैंतीस पर रखा था, तो हम लिखेंगे पैंतीस और इसमें करेंगे बारह बटे ग्यारह का गुणा। अब इसे Solve करेंगे तो क्या आएगा दोस्तों, पैंतीस में बारह का गुणा होगा तो बारह पंचे साठ की शून्य हासिल की छः आ जाएगा, बारह दी छत्तीस और छः बयालीस, चार सौ बीस बटे ग्यारह। इसे Solve करेंगे, ग्यारह ती तैंतीस, तीन बार जाएगा, यहाँ बचेगा नौ तो हो जाएगा नब्बे, तो ग्यारह आठ अठासी, आठ बार जाएगा, यहाँ बचेगा दो, दो में भाग नहीं जाएगा तो लिख देंगे दो बटे ग्यारह। तो हमें जो समय मिलेगा वो दोस्त, हमें जो दूसरा समय मिलेगा दोस्तों वो क्या होगा, चार बजकर अड़तीस सही दो बटे ग्यारह मिनट बाद समय होगा जब दोनों सुइयों के बीच में नब्बे डिग्री का कोण बनेगा। तो देखिए एक घंटे में दो बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है, तो एक बार मिनट की सुई पीछे रहेगी तो मिनट की सुई को हमने पाँच पे रखा था और बारह बटे ग्यारह का गुणा किया तो पहला समय हमें क्या मिला, चार बजकर पाँच सही पाँच बटे ग्यारह मिनट। दूसरी बार मिनट की सुई घंटे की सुई से आगे रहेगी तो मिनट की सुई को हमने पैंतीस पे रखा तो हमने लिखा पैंतीस और बारह बटे ग्यारह गुणा किया तो इसे Solve किया तो क्या है, चार बजकर अड़तीस सही दो बटे ग्यारह मिनट बाद समय होगा जब दोनों सुइयों के बीच में नब्बे डिग्री का कोण होगा। देखिए दोस्तों अब हम इसे बिना घड़ी की हेल्प से कैसे Solve करेंगे। देखिए दोस्तों जो भी समय रहेगा चार बजकर कुछ मिनट रहेगा और एक घंटे में दो बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है और हम जानते हैं एक मिनट में छः डिग्री का कोण बनता है तो पंद्रह मिनट में नब्बे डिग्री का कोण बनेगा। इसका मतलब दोनों सुइयों के बीच में पंद्रह मिनट का अंतर होना चाहिए। देखिए दोस्तों जो भी समय रहेगा चार बजकर कुछ मिनट रहेगा तो हम लिखेंगे चार बजकर एक्स मिनट। तो देखिए चार को हम क्या लिख सकते हैं दोस्तों, बीस लिख सकते हैं। अब हमें एक बार मिनट की सुई पीछे रहेगी जिससे पंद्रह मिनट का अंतर आए, तो मिनट की सुई कहाँ पर हो, पाँच पर हो, तो देखिए पंद्रह मिनट का अंतर आया। अब एक बार मिनट की सुई घंटे की सुई से आगे रहेगी, जब पंद्रह मिनट का अंतर आए तो देखिए बीस पर है अभी घंटे की सुई, तो अब कहाँ पर हो जिससे पंद्रह मिनट का अंतर हो जाए, तो मिनट की सुई पैंतीस पर हो जिससे पंद्रह मिनट का अंतर हो जाए। तो जहाँ हम मिनट की सुई को रख रहे हैं उसे लिखेंगे। हम पहली बार हमने मिनट की सुई को पाँच पे रखा तो पाँच और बारह बटे ग्यारह का गुणा करेंगे तो हो जाएगा साठ बटे ग्यारह। इसे Solve करेंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों, पाँच सही पाँच बटे ग्यारह। तो पहला समय हमें क्या मिलेगा, पाँच बजकर पाँच सही पाँच बटे ग्यारह मिनट।
अब दूसरी बार हमने मिनट की सुई को कहाँ पे रखा था दोस्तों, पैंतीस पे रखा, तो हम लिखेंगे पैंतीस और इसमें करेंगे बारह बटे ग्यारह का गुणा। इसे Solve करेंगे तो क्या आ जाएगा, चार सौ बीस बटे ग्यारह। इसे Solve करेंगे तो क्या आएगा, अड़तीस सही दो बटे ग्यारह मिनट। तो दूसरा समय हमें क्या मिलेगा दोस्तों, पाँच बजकर अड़तीस सही दो बटे ग्यारह मिनट बाद समय होगा जब दोनों सुइयों के बीच में नब्बे डिग्री का कोण बनेगा। मिनट। तो इसी तरह दोस्तों आपको करना है जब नब्बे डिग्री से संबंधित प्रश्न पूछे जाएँ। देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है, दो और तीन बजे के बीच में किस समय घड़ी की दोनों सुइयों के बीच में समकोण बनाएंगे। तो देखिए दोस्तों हम जानते हैं कि एक घंटे में दो बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है और एक मिनट में छः डिग्री का कोण बनता है। तो नब्बे डिग्री का कोण बनाने के लिए पंद्रह मिनट का गैप होना चाहिए दोनों सुइयों के बीच में। तो देखिए दोस्तों हमें पता है कि दो से तीन बजे के बीच में सिर्फ एक बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है। आपसे प्रश्न पूछा गया है दो और तीन बजे के बीच में वह कौन सा समय होगा जब दोनों सुइयों के बीच में समकोण बनेगा। तो देखिए हम जानते हैं दो से तीन बजे के बीच में जो साठ मिनट का समय रहता है उसमें सिर्फ एक बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है। इसी तरह आठ से नौ बजे के बीच का जो समय रहता है उसमें भी सिर्फ एक बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है। तो देखिए दो से तीन बजे के बीच में एक बार नब्बे डिग्री का कोण बनेगा। जो भी समय रहेगा वो दो बजकर कुछ मिनट रहेगा, तो हमने लिखा दो बजकर एक्स मिनट रहेगा। तो घंटे की सुई कहाँ पर रहेगी दोस्तों, दो मतलब दस। अब मिनट की सुई को हम कहाँ पर रखें जिससे दोनों सुइयों के बीच में पंद्रह मिनट का गैप हो जाए। तो देखिए दोस्तों जब एक घंटे में दो बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है तो एक बार मिनट की सुई घंटे की सुई से पीछे रहती है और एक बार मिनट की सुई घंटे की सुई से आगे रहती है। तो देखिए जब हम पीछे रखेंगे तो दस से यदि हम पंद्रह घटाएंगे तो क्या आ जाएगा, पचपन आ जाएगा। मतलब घंटे की सुई अभी यहाँ पर है दो पर, तो देखिए घंटे की सुई को हमने यहाँ दो पर फिक्स किया। देखिए अब मिनट की सुई यदि हम ग्यारह पर रखें जिससे पंद्रह मिनट का गैप हो जाए, देखिए दोस्तों जो समय रहेगा वो दो से तीन बजे के बीच का समय नहीं रहेगा, बस समय रहेगा एक से दो बजे के बीच के। देखिए दोस्तों जो पीछे की स्थिति रहेगी कि मिनट की सुई घंटे की सुई से पीछे रहे, वो वाली स्थिति नहीं बनेगी। आगे वाली स्थिति बनेगी कि घंटे की सुई को हम दो पर फिक्स रख रहे हैं और पंद्रह मिनट का गैप चाहिए तो मिनट की सुई को हम यहाँ पाँच पर रख रहे हैं, पच्चीस और दो मतलब दस, दोनों सुइयों के बीच में जिससे पंद्रह मिनट का अंतर आ जाए। दो से तीन बजे के बीच में सिर्फ एक बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है दोस्तों, तो उस समय हम मिनट की सुई को कहाँ पर रखेंगे, पच्चीस पर रखेंगे। तो दोनों सुइयों के बीच में हमें पंद्रह मिनट का अंतर मिल जाएगा। अब मिनट की सुई को हमने जहाँ पर रखा है उसे लिखेंगे पच्चीस और बारह बटे ग्यारह से गुणा कर देंगे। इसे Solve करेंगे तो क्या आएगा दोस्तों, पच्चीस का बारह में गुणा होगा तो आ जाएगा तीन सौ बटे ग्यारह। ग्यारह से कैंसिल करेंगे, ग्यारह दूनी बाईस, यहाँ बचेगा आठ, जीरो हो जाएगा, ग्यारह अस्सी हो जाएगा। अब ग्यारह से भाग करेंगे अस्सी में तो ग्यारह सात सतहत्तर, सात बार जाएगा, यहाँ बचेगा तीन, तो यहाँ लिख देंगे तीन बटे ग्यारह। तो जो हमें समय मिलेगा दोस्तों वो क्या होगा, दो बजकर सत्ताईस सही तीन बटे ग्यारह मिनट वह समय होगा जब दोनों सुइयों के बीच में नब्बे डिग्री का कोण बनेगा। सिर्फ दो और तीन बजे के बीच में एक बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है। इसी तरह आठ और नौ बजे के बीच में सिर्फ एक बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है। देखिए अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है, आठ और नौ बजे के बीच किस अनुमानित समय पर घड़ी की दोनों सुइयों के बीच में समकोण बनाएंगे। तो देखिए एक घंटे में दो बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है और जब नब्बे डिग्री का कोण बनता है तो दोनों सुइयों के बीच में पंद्रह मिनट का गैप होता है। तो देखिए दो और तीन बजे के बीच में एक बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है। इसी तरह आठ और नौ बजे के बीच का जो साठ मिनट का समय रहता है उसमें भी सिर्फ एक बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है। और हमसे जो क्वेश्चन पूछा गया है वह क्या होगा, आठ और नौ बजे के बीच में किस अनुमानित समय पर दोनों सुइयों के बीच में नब्बे डिग्री का कोण बनेगा। तो देखिए दोस्तों जब आठ और नौ बजे के बीच नब्बे डिग्री का कोण बनेगा तो जो भी समय रहेगा आठ बजकर कुछ मिनट रहेगा। तो आठ को हम क्या लिख सकते हैं दोस्तों, चालीस लिख सकते हैं। जब घंटे की सुई यहाँ चालीस पर फिक्स रहेगी तो मिनट की सुई कहाँ पर रहे, देखिए मिनट की सुई यहाँ पच्चीस पे रहे। तो देखिए दोनों सुइयों के बीच में पंद्रह मिनट का अंतर हो जाएगा। आठ मतलब चालीस और पाँच मतलब पच्चीस, दोनों सुइयों के बीच में पंद्रह मिनट का अंतर आया। तो मिनट की सुई को हमने कहाँ पे रखा दोस्तों, पच्चीस पे रखा। तो देखिए दोनों सुइयों के बीच में पंद्रह मिनट का अंतर आया। तो जहाँ हम मिनट की सुई रख रहे हैं उसे लिखेंगे और बारह बटे ग्यारह का गुणा करेंगे। तो देखिए जब पच्चीस में बारह बटे ग्यारह का गुणा होगा तो क्या आएगा दोस्तों, तीन सौ आ जाएगा बटे ग्यारह। ग्यारह से भाग करेंगे, ग्यारह दूनी बाईस, यहाँ बचेगा आठ, अस्सी हो जाएगा। फिर ग्यारह से भाग जाएगा सात बार, ग्यारह सात से सतहत्तर, यहाँ बचेगा तीन, तो लिख देंगे तीन बटे ग्यारह। देखिए जो समय हमें मिलेगा वह क्या होगा दोस्तों, आठ बजकर सत्ताईस सही तीन बटे ग्यारह मिनट वह समय होगा जब दोनों सुइयों के बीच में नब्बे डिग्री का कोण बनेगा। और आठ से नौ के बीच में सिर्फ एक बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है। देखिए दोस्तों अब यदि हम मिनट की सुई को यहाँ पर रखें ग्यारह पर, जिससे दोनों सुइयों के बीच में पंद्रह मिनट का गैप हो, तो देखिए क्या हमारा आंसर मिलता है या नहीं बनता है, क्योंकि आठ और नौ बजे के बीच में सिर्फ एक बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है। तो एक बार नब्बे डिग्री का कोण हमें आठ बजकर सत्ताईस सही तीन बटे ग्यारह मिनट में मिला। अब देखिए जब हम मिनट की सुई को घंटे की सुई से आगे रख रहे हैं, मतलब ग्यारह पचपन पर रख रहे हैं, तो देखिए क्या हमारा आंसर आता है या नहीं। तो देखिए जहां हमने मिनट की सुई को रखा उसे लिखेंगे पचपन और करेंगे बारह बटे ग्यारह से गुणा। देखिए ग्यारह से ये पचपन पाँच बार कैंसिल होगा। अब यदि हम बारह में पाँच का गुणा करेंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों, साठ। तो ये साठ मिनट आ जाएगा। जब साठ मिनट आ जाएंगे तो इसका मतलब होगा कि जो मिनट की सुई रहेगी वो यहाँ बारह पर पहुँच जाएगी, और जब मिनट की सुई बारह पर पहुँच जाएगी तो घंटे की सुई यहाँ नौ पर पहुँच जाएगी और यहाँ पर जाएंगे नौ। तो ये जो समय रहेगा इस समय पर नब्बे डिग्री का कोण नहीं बनेगा। देखिए दोस्तों आपको सिर्फ दो बातें याद रखनी है कि दो से तीन बजे के बीच में सिर्फ एक बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है। इसी तरह आठ से नौ बजे के बीच में भी सिर्फ एक बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है। तो दोनों ही तरीके के क्वेश्चन हमने कर लिए हैं दोस्तों। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो दोस्तों तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।